अचल संपत्ती के प्रावधान हटाने के मामले में सुनिल पारवानी समेथ कई नेता दौरान मौजूद रहे हैं बड़ी खबार इस वक्त की EWS में अचल संपत्ती के प्रावधान हटाने के मामले में सवन समाज ने सीम अशुक गहलूत का आभार जताया है जिस तरीके से EWS में अचल संपत्ती के प्रावधान है वो हटा दिया गया है डौक्टर महेज जोशी के नेत्रतों में सीम से मुलाकात यहां पर की गई सुनिल परवानी समेथ कई नेता इस दौरान मौजूद रहे और उन्होंने सीम का आभार जता है इतियास में और आने वाले बविश्य के लिए एक महत्पूर्ण कदम जो राज सरकार ने उठाया है उसके लिया आज हम मुक्यमंद्र जी को जैपूर शहर के तमाम कॉंग्रेस जन और सारे साथी आज उनको बढ़ाई देने आए और मैं समस्ता हूं कि जिस तरीके से जैपूर में दो नगर्णिगम का जो वरी सीमन और बनाए गए हैं दो मेर के निये उसमें पूरे शहर का धाचा पूरा एक अलग तरीके से डवलप्मेंट को लेके के अमने नीती बनाई है और मुझे लगता है कि जनता की भाणाओं की कदर करते हूए हम लोग इसमें जिस तरह से हमारे आला कमानने और कॉंग्रेस के सारे साथियों ने जो आदनी मुख्यमंदी जी से जो रिक्वेश्ट की थी उसको उन्होंने सुईका रहा है तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद तो EWS कैटेगरी में अचल संपत्ति के प्राबधान को हटाने के मामले में अब सवन समाज के लोग सीम का आभार जटाने के लिए यहां पर पहुँचे सवन समाज के कॉंग्रेस निताओ ने यहां पर सीम गहलोग का आभार जटाने